हेलो एवरीवन यह है वीडियोज वर्ल चैनल और आप देख रहे हैं स्टैट प्रो वेरिफिकेशन प्रॉब्लम्स नमबर नाइन तो नाइन जो प्रॉब्लम है उसका टाइटल है आपका की टू स्टोरी प्लेन फ्रेम एक टू स्टोरी फ्रेम है जिस पर टू होरिजंटल ल से और जो हमारा इस प्रॉब्लम का सॉलूशन है 176.40 किपस फीट है तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सॉल्व करते हैं इस प्रॉब्लम को न्यू फाइल न्यू पोर्जेक्ट वेरिफिकेशन नाइन नेक्स्ट फिनिश तो सबसे पहले हर बार के तरह में एक जॉइंट नॉट बनाऊंगा और इजिन पर नॉट कर से इसको स्लेट करूंगा और टांसलेर रिपीट टूल को अन करके साइड में रखों और अब देखते हैं क्या है तो फर्स्ट है आपका 20 फीट 20 फीट देन 20 फीट फ्रेम तो यह आपका है य डिरेक्शन में 20 फीट टू स्टैप्स टू लेवल्स का है लिंक ओके अब इस मेंबर को हम स्लेट करेंगे और टांसलेर रिपीट टूल को लेंगे और एक्श डारेक्शन में 20 फीट का वन स्टैप लिंक लिंक पे क्लिक करते है और रिकड लटिकल quindi के और को हम जब हम वर्टिकल मैंबर को टान्सलेट करते हैं इस डारेक्षन में, तो यहाँ पर लिंक करने के बाद एक ओप्शन और आ जाता है हमारा, वो है हमारा यह, अगर आप इस पे टिक करते हैं तो जो यह टान्सलेट होगा जब, तो यह यहाँ पर तो बीम बनाएगा, यहाँ प तो link open base, ओके यह बन गया हमारा frame, ठीक है next क्या है, ओके, यहाँ पे आपका horizontal force लग रहा है, 20 kips का लग रहा है, यहाँ पे और यहाँ पे लग रहा है 10 का, ठीक है, तो general load, dead load बना लेते हैं, add close, dead load के अंदर add करते हैं, nodal load, x direction में, एक है आपका 20, और एक है आपका 10, तो आपने add कर लिये हैं, एक, डबल add हो गया, डिलीट करते हैं, 20 kips का जो हमारा लग रहा है, वो लग रहा है, यहाँ पे, और 10 kips का लग रहा है हमारा यहाँ पे, support जो है हमारी, वो है fix, तो fix support add करते हैं, load लग चुका है, fix support लग चुकिये, अब देख लेते हैं, properties, properties में इन्होंने लिया है, ax2.2 और iz.1 और सभी को सेम प्रोपर्टी दिया है, तो define general ax.2 और यह सब हैं हमारे 0.1, add, close, assign to view, बस print all करना है हमें, और analyze करना है, इसके बाद हम चेक करते हैं, maximum moment कितना आ रहा है, result, view value, beam result, maximum check करते हैं कि बाद, 782, फिर हमारा यह unit change हो गई है, अच्छा, 176.40 को convert करते हैं, पहले कितनी value बैठती है हमारी इस unit में, moment है हमारी, feet और kips में, कितनी है, 176.40, 176.40, और हमें किसमें देखनी है, किप बारेंच, यानि 2116, इतना हमारा आना चाहिए, और कितना आ रहा है, इतना तो हमारा नहीं आ रहा है, beam, result, यह moment है, इसको हम थारा maximum कर लेते हैं, और यहां पर MZ, maximum moment, आ रही है, 2136, 2120, joint number, sorry, member number 5 पर, चेक करते हैं, member number 5, shift B से member number 5 है, इस पर moment चेक करते हैं, तो आर यह, 2120, इतनी ही है, हमारी moment आनी चाहिए थी, इसमें, तो हमारे verification example, correct होता है, तो इस वीडियो में इतना ही, केवल हमें, तू लेवल फ्रेम में, horizontal force लाने के बाद, maximum moment कल्कुलेट करने थी, ठीक है, थैंक यू, करते हैं, तो हमारे के बाद, तो हमारे के बाद,